Hello friends, welcome back to my channel. आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आप व्रत में खा सकते हैं या फिर आप इसे रोज़ बनाकर भी खा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही डिलीशियस और चटपटे और हेल्दी बनते हैं। ये बनाने में बहुत ही आसान है। एक बार आप इन्हें बना लेंगे तो आपका मन करेगा कि हर बार इन्हें ही बनाकर खाएं। इन्हें आप कुट्टू के आटे के पराठे या पूरी के साथ भी खा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही डिलीशियस आलू हैं और सूखे आलू बनकर तैयार होती हैं। ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो इसे ढेर सारा अपना प्यार देकर इसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिए। ये चटपटे और चटकारेदार आलू की चाट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिए हैं चार उबले आलू। ये आलू मैंने पहले उबाल कर रख लिए थे, मीडियम साइज़ के आलू हैं। इन्हें अब हम छील लेंगे। आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग आलू की क्वांटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं। अगर आपको सुबह बनाने हैं ये आलू तो आप रात के ही उबाल के रख लें और सुबह उठ के इन्हें फटाफट बना लें। ये सारे आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है। अब इन्हें पीसेज में कट कर लेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग शेप में इन्हें कट कर सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार आलू बनते हैं। इन्हें आप व्रत में खाएं या फिर बिना व्रत के खाएं, आपका मन करेगा इन्हें रोज़ ही बनाएं। और ये देखिए, यहाँ मैंने इन्हें कट कर लिया है। अब लिया है हमने एक पैन और पैन को गरम कर लिया। इसमें डाल दिया है एक चम्मच देसी घी। व्रत में देसी घी अच्छा रहता है। आप अगर ऑयल यूज़ करना चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। घी गर्म होने के बाद हमने इसमें डाल देनी है दो बड़े चम्मच मूंगफली। मूंगफली से ये नाश्ता हमारा और भी टेस्टी और मज़ेदार बनेगा, इसीलिए मूंगफली को हम पहले भून लेते हैं। आपके पास भुनी हुई मूंगफली है तो बहुत अच्छा। और ये देखिए, मैंने तीन चार मिनट तक मूंगफली को भूनकर एक अलग बर्तन में निकाल लिया और इसी पैन में मैंने दो चम्मच देसी घी और डाल लिया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और क्रैकल करेगा तो हम इसमें डाल देंगे दो चार कटी हुई हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें, इनसे इस नाश्ते में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जैसे ही हरी मिर्ची थोड़ी सी भुनती है, इसमें डाल देंगे आलू और साथ में ही काली मिर्ची, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी डाल लेंगे। आप इन्हें व्रत के लिए बना रहे हैं तो सेंधा नमक यूज़ करें, नहीं तो नॉर्मल नमक भी यूज़ कर सकते हैं। दो तीन मिनट तक इन्हें हम फ्राई करेंगे और जैसे ही ये थोड़ा सा फ्राई होगा तो इसका कलर चेंज होने लगेगा। ये देखिए, दो तीन मिनट तक हमने अलट पलट करके आलू को फ्राई कर लिया है और अब इसका कलर चेंज होने लगा है। ऊपर वाली परत अच्छे से क्रिस्प हो गई है। उसके बाद इसे करारा कर लेना है। आलूओं को करारा करने के लिए अगर आपको लग रहा है घी या तेल कम रह गया तो इसमें थोड़ा सा आप घी और डाल सकते हैं। दो तीन मिनट हमने इसे अच्छे से पका लिया है, यानी कि ये अच्छे से फ्राई हो गए और क्रिस्प भी हो गई हैं। ओवर कुक इन्हें बिल्कुल नहीं करना है। ये देखिए, बस हमें इसी स्टेज पे डाल देना है इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और मूंगफली। मूंगफली पहले से ही रोस्टेड है, ज़्यादा इन्हें रोस्ट करने की और ज़रूरत हमें है नहीं। एक दो मिनट के लिए ऐसे ही हम इसे थोड़ा सा और चलाकर रोस्ट करेंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम एक नींबू का रस। खटास के लिए नींबू का रस अगर आपके पास नहीं है तो इसमें अमचूर पाउडर डाल सकते हैं और साथ में एक चम्मच भुना कुटा जीरा ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे, यानी कि इसे थोड़ा सा भून लेंगे। जैसे ये थोड़ा सा भुनता है इसी स्टेज पर बस अब हम गैस ऑफ करेंगे और गैस ऑफ करने के बाद में ये देखिए इनका कलर और इनका टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। ये बिल्कुल रेडी है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए और बहुत ही टेम्पटिंग बने हैं। लेकिन इस रेसिपी को आप थोड़ा सा मॉडिफाई करके व्रत के अलावा भी आप बना सकते हैं। जैसे कि नमक है, नमक सादा वाला डालें, थोड़ा सा गरम मसाला, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर डालकर आप इसे और भी टेम्पटिंग और टेस्टी बनाकर खा सकते हैं। ये व्रत के अलावा भी आपको बहुत टेस्टी लगेगा, एकदम परफेक्ट रेसिपी है। बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से बनाने के लिए ये रेसिपी सबसे बढ़िया है। तो इसे रोज़ बनाकर खाएं या फिर व्रत में खाएं, इसे बनाकर ज़रूर खाएं। ये बहुत ही हेल्दी स्नैक्स हैं। इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए आप इसे दही के साथ में खाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार लगेगी। और आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी इसे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इसे ढेर सारा लाइक दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा देना और इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching. Have a nice day. Stay healthy and be happy.